लड़की वालों का शगुन। आकाश की माँ कावेरी काफी वक्त से उसके लिए लड़की ढूंढ रही थी, लेकिन वो हर बार कोई ना कोई बहाना बना देता था कि अभी उसे शादी नहीं करनी। हालांकि अब तो उसकी उम्र भी हो चुकी थी।
फिर से? अरे कब तक ना बोलते रहोगे आकाश बेटा, अब तुम अट्ठाईस के हो चुके हो।
मैंने कहा ना मुझे अभी शादी नहीं करनी।
आखिर कैसी लड़की चाहिए तुम्हें वो बताओ, मैं तुम्हारे लिए बिल्कुल वैसी ही लड़की ढूंढ लाऊंगी।
आप मेरी पसंद की लड़की ढूंढ ही नहीं सकती, आपको कुछ पता ही नहीं है।
भाई जब तक आप बताएंगे नहीं तब तक पता कैसे चलेगा कि आखिर बात क्या है, कैसी लड़की पसंद है आपको?
अरे मैं नहीं बता सकता।
मुझे तो समझ में नहीं आ रहा कि तू कुछ बताता क्यों नहीं। पहले तो तू सब कुछ बताया करता था, सब कुछ हमारे साथ शेयर किया करता था, अब पता नहीं क्या हो गया है तुझे।
भाई पापा के जाने के बाद हम तीनों ही अपने हैं, हमें नहीं बताएंगे तो किसे बताएंगे?
अरे मुझे जब बताना होगा तो मैं बता दूंगा, ठीक है, पर अब मुझसे बार बार एक ही चीज़ पूछकर परेशान मत करो।
अरे मेरी बात तो सुन बेटा। पता नहीं क्या हो गया इसे। पहले तो आकाश कभी भी ऐसा बर्ताव नहीं करता था।
हाँ माँ आप सही कह रही हैं, पता नहीं भाई ऐसी कौन सी बात है जो हमसे छुपा रहे हैं। ऐसा लगता है कोई उनसे कह रहा है कि हमें कुछ ना बताए।
अरे लेकिन ऐसा कौन हो सकता है?
दिव्या, क्या अब मैं बता सकता हूँ घर में? अब तो माँ और प्रिया को भी मुझ पर शक होने लगा है।
हम्म, चलो ठीक है, बता ही देते हैं। वैसे माँ भी कह रही थी अब वक्त आ गया है कि हम अपनी शादी की बात घर वालों से कर लें।
अरे मैं तो कब से तुमसे शादी करने के लिए बेचैन हुआ जा रहा हूँ दिव्या।
हम दोनों इतने वक्त से साथ में हैं, अब जाकर हम घर वालों से बात करेंगे और फिर एक हो जाएंगे। लेकिन आकाश, मुझे ना एक बात सता रही है कब से।
अरे हाँ बताओ मुझे, क्या बात है?
मेरी माँ को ऐसा लड़का चाहिए था मेरे लिए जो उनकी आज्ञा में रहे, उनकी हर बात को समझे। वैसे तुम जानती हो मेरे लिए लड़कों की लाइन लगी हुई थी, लेकिन मैंने तुम्हें चुना है, इसलिए अगर मेरी माँ छोटी मोटी बात कह दे तो प्लीज़ तुम संभाल लेना। हाँ।
अरे ये भी कोई कहने की बात है भला, तुम्हारी माँ और पापा मुझे अपनी बेटी दे रहे हैं, क्या मैं उनकी इतनी सी बात नहीं मान सकता हूँ? तुम बिल्कुल फिक्र मत करो, उन्हें मुझसे कोई शिकायत नहीं होगी।
लेकिन तुम्हारे घर वाले?
अरे उनकी खुशी तो मेरी खुशी में ही है, वो कुछ नहीं कहेंगे सच में। तुम बस बताओ कि तुम्हारे घर बात करने कब आना है।
ठीक है, मैं माँ से कहकर तुम्हें बताती हूँ।
ठीक है, मुझसे तो इंतज़ार ही नहीं हो रहा कि कब हम एक हो जाएंगे।
मैं भी यही चाहती हूँ कि हम एक हो जाएं। आकाश ने अपने घर वालों से दिव्या की बात कब से छुपा के रखी हुई थी, लेकिन अब दिव्या के कहने पर वो अपने घर वालों को ये सब बता रहा था।
तो तूने यह बात पहले क्यों नहीं कही हमसे आकाश?
हाँ भैया, माँ आपके लिए कितने वक्त से लड़कियां देख रही थी, आप पहले बता देते तो माँ मेहनत तो नहीं करती।
दिव्या और मैं नहीं चाहते थे कि ये बात बाहर निकले, इसलिए हमने अब तक ये बात छुपाए रखी थी। आकाश, तुम गैरों को नहीं बताते, लेकिन मैं और प्रिया तुम्हारे अपने हैं, हमसे ये बात छुपाना मुझे तो कुछ सही नहीं लग रहा।
हाँ भैया, आप हमेशा मुझसे छोटी से छोटी बात शेयर करते आए हैं अब तक।
अरे आप लोग इतनी छोटी सी बात का इतना बड़ा बतंगड़ क्यों बना रहे हैं? अब ये सब छोड़िए, आप दोनों को दिव्या के माँ पापा से मिलने जाना है, हमारी सगाई और शादी की बात करने के लिए। अरे लेकिन लड़की वाले लड़के वालों के घर आते हैं शादी की बात करने, आकाश हम क्यों जाएं? क्या माँ आप भी पुराने रिवाज को लेकर बैठ गई हैं। हम तीनों जाएंगे दिव्या के घर, और दिव्या की माँ ने कहा है कि उनके यहाँ रिवाज होता है शगुन देना होता है लड़के वालों को। अरे यह कैसी उल्टी रीत है, लड़की वाले लड़के वालों को शगुन देते हैं बेटा। माँ प्लीज अब लड़के वाले लड़की वाले का ड्रामा छोड़िए, अब समय बदल चुका है, आप भी बदलिए प्लीज। अगर आपको मेरी खुशी प्यारी है ना तो आपको इतना तो करना ही होगा।
हम पुराने ख्यालों के नहीं हैं भैया, सही बात है कि आज ज़माना बदल चुका है, आ, इसलिए ऐसा करते हैं कि कोई भी किसी को शगुन नहीं देगा, ये ठीक है?
नहीं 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 नहीं, दिव्या की माँ ने कहा है तो शगुन तो देना ही होगा, नहीं तो वो नाराज़ हो जाएंगी। आपको पता है कितनी मुश्किल से मानी है वो इस शादी के लिए। दिव्या के लिए कितने बड़े बड़े घर से रिश्ते आ रहे थे, फिर भी दिव्या की खुशी के लिए उन्होंने मुझे स्वीकार कर लिया। अरे तो, तो कोई बुरा लड़का तो है नहीं। माँ आप मेरी खुशी चाहती भी है या नहीं? अगर ये शादी नहीं हुई तो मैं कभी शादी नहीं करूंगा।
भैया ये आप कैसी बात कर रहे हैं?
ऐसा नहीं कहते आकाश। ठीक है, तुझे जो सही लगे वही कर, हम चलने के लिए तैयार हैं और मैं शगुन के लिफाफे भी तैयार कर दूंगी।
आकाश की जिद के आगे कावेरी को झुकना ही पड़ा। वो तीनों शाम को दिव्या के घर पहुंच गए, जहां दिव्या की माँ, पापा और उसका भाई सब बैठे हुए थे। आइए आइए बहन जी, आपका स्वागत है हमारे घर में।
<laughs> जी धन्यवाद।
आइए आइए बैठे सब लोग।
और आकाश बेटा, कैसे हो तुम? सब ठीक है ना?
हाँ मम्मी जी सब ठीक है।
ये तो अभी अभी से मम्मी मम्मी कर रहा है, अभी तो बात भी पक्की नहीं हुई।
अब बहन जी बच्चे तो एक दूसरे को पसंद करते ही हैं, हमें तो बस आशीर्वाद देना है, क्यों?
हाँ हाँ सही बात है आपकी भाई साहब।
तो हम एक काम करते हैं, पहले इनकी सगाई कर देते हैं, फिर आ, संगीत और फिर शादी कर देंगे। क्यों, सही है ना कावेरी बहन जी?
<laughs> जी जी, अब दोनों की उम्र भी तो हो ही गई है, जितनी जल्दी शादी हो जाए तो सही रहेगा।
तो आप सगाई कहाँ रखना चाहते हैं?
सगाई तो लड़की वालों की तरफ से होती है ना बहन जी?
आकाश बेटा, हमें पता नहीं था कि आपकी माँ इतने पुराने ख्यालों की है कि वो अब भी लड़के वाले लड़की वाले के बीच में भेदभाव करती हैं।
अरे नहीं नहीं मम्मी जी, मम्मा तो बस यूं ही रीत रिवाज की बात कर रही थी। आप बताइए आपको कहाँ रखनी है सगाई, मैं बुक करवा दूंगा ना हॉल।
तुम सोच लो कहीं तुम्हारी माँ को कोई तकलीफ ना हो। अरे नहीं नहीं पापा जी, माँ को कोई तकलीफ नहीं है। क्यों माँ?
हाँ हाँ, अब ज़माना बदल गया है तो हमें बदलना ही चाहिए। हम करवा देंगे बुक हॉल।
अच्छा ठीक है। आकाश बेटा, हॉल ज़रा अच्छा वाला करवाना जिसमें एसी वगैरह हो। हमारे मेहमान बहुत दूर से आने वाले हैं इसलिए।
जी जी मम्मी जी, आप चिंता मत कीजिए, मैं अच्छा वाला हॉल ही बुक करवाऊंगा।
तो फिर मैं आपको बताती हूँ कि सगाई में और क्या क्या होगा। वो सब तो हम फ़ोन पर भी बात कर सकते हैं, है ना बहन जी?
अब क्या बताना बाकी है, सारा खर्चा तो हम कर रहे हैं।
माँ मुझे तो ये कुछ ठीक नहीं लग रही लड़की की माँ। क्या हुआ, आप किसी सोच में पड़ गए?
अरे नहीं नहीं बहन जी, हम कुछ नहीं सोच रहे थे कि हमारी होने वाली बहू नहीं दिखाई दी।
जी जी। दिव्या आ जाओ, सब कुछ पक्का हो गया है।
जी माँ।
वाह, सब कुछ पक्का होने के बाद अपनी बेटी को बुला रही है और हमारा भाई इसे पहले से ही मम्मी मम्मी कर रहा है।
अरे चुप करना, आकाश सुन लेगा तो उसे अच्छा नहीं लगेगा।
कावेरी और प्रिया को ये सब सही तो नहीं लग रहा था, लेकिन आकाश अपने घर वालों की कोई बात सुनने को तैयार ही नहीं था। उसे तो बस दिव्या के घर वाले जो कह रहे थे उस हिसाब से करता जा रहा था। जी जी मम्मी जी, सारा इंतजाम हो गया है। हाँ जी, मैंने मिठाइयाँ भी मंगवा ली है। हाँ हाँ, मम्मा को कह देता हूँ, वो तैयारी कर देंगी। जी जी जी।
अब क्या और तैयारी करनी है, हैं? अब बचा ही क्या है, सब तो हमने कर लिया।
ये बेटी को यहीं भेज देते, हम ही विदाई करवा देते।
अरे चुप कर, आकाश आ रहा है।
माँ, मम्मी जी कह रही थी कि आप सब मेहमानों के लिए कपड़े तैयार करवा दीजिएगा, उन्हें तोहफे में देने के लिए।
क्या? उनके मेहमानों को हम तोहफे दे? सगाई की तैयारी भी हम कर रहे हैं और तोहफे भी हम दे।
अरे माँ, आप फिर से शुरू हो गई। वो लोग अपनी बेटी दे रहे हैं, हम कुछ कपड़े भी नहीं दे सकते क्या?
भैया बात कपड़ों की नहीं है, लेकिन वो लोग।
प्लीज आप दोनों इन छोटी छोटी बातों को बड़ा मत बनाइए। दिव्या के माँ को बुरा लग गया तो? माँ आप सबके तोहफे तैयार कर दीजिए प्लीज।
अरे पर भैया।
प्रिया चल छोड़, जाने दे, आज हम तैयारी कर देते हैं।
ये हुई ना बात, मैं जानता हूँ कि आप दोनों मेरी खुशी में खुश हैं।
चलो बाकी काम मैं देख लेता हूँ।
सगाई की सारी तैयारी हो चुकी थी और शाम को सारे मेहमान भी आ गए और सगाई अच्छे से हो गई। लेकिन दिव्या की माँ कुछ ज़्यादा खुश नहीं लग रही थी। क्या हुआ मम्मी जी, कुछ परेशानी है क्या?
नहीं बेटा कुछ नहीं, सब लोग खुश हैं तो मैं भी खुश हूँ बस।
अरे नहीं नहीं मम्मी जी, आप बताइए ना क्या बात है। आकाश, मम्मी को सगाई का फंक्शन इतना खास पसंद नहीं आया। उन्होंने तो बहुत उम्मीद लगाई थी कि तुम सब कुछ बहुत अच्छे से करोगे और मेहमानों के तोहफे भी कुछ खास अच्छे नहीं थे।
अरे मुझे माफ़ कर दीजिए मम्मी जी, मैंने आपको दुखी कर दिया।
अरे कोई बात नहीं बेटा, ये सब तो होता ही रहता है। वैसे भी अब तो शादी बाकी है, उसमें प्लीज़ तुम कोई कसर बाकी मत रखना। हाँ।
अरे आप देखिएगा मम्मी जी, शादी में मैं सब कुछ इतने अच्छे से करूंगा कि आप खुश हो जाएंगी।
कावेरी बहन जी, अगर आपको शादी में कोई दहेज चाहिए तो अभी से कह दीजिए, हम तैयारी करते।
अरे नहीं नहीं मम्मी जी, हमें कुछ नहीं चाहिए। आप मुझे अपनी इतनी प्यारी सी बेटी दे रही हैं, मुझे और कुछ नहीं चाहिए।
हाँ बहन जी, हमें कुछ नहीं चाहिए सच में। अरे हम खुद दहेज के खिलाफ हैं, आपको जो भी देना है अपनी बेटी को दे दीजिएगा।
नहीं नहीं मम्मी, दिव्या के लिए भी सब कुछ मैं ही करूँगा, उसे जो भी पसंद है सब कुछ मैं दिलवाऊंगा। दिव्या तुम बताना मुझे तुम्हें कौन सा लहंगा चाहिए, कौन से गहने चाहिए।
लेकिन बेटा वो तो माता पिता देते हैं अपनी बेटी को, हम कैसे दे सकते हैं?
हाँ अभी तुम्हारी माँ ही ये सब कह रही है तो शादी में सारे लड़के वाले भी यही कहेंगे ना। रहने दो आकाश बेटा, हमें कुछ नहीं चाहिए।
हाँ आकाश रहने दो, मैं कोई भी लहंगा पहन लूंगी, मुझे कोई दुख नहीं है। देखा माँ कितनी उदास हो गई दिव्या, उसे कोई लालच नहीं है कि हम उसे क्या दे रहे हैं। अब मम्मी जी, दिव्या, पापा जी, आप सब बिल्कुल चिंता मत कीजिए, कोई कुछ भी नहीं कहेगा, मैं हूं ना।
मुझे बहुत खुशी है कि मेरी बेटी ने तुम्हें चुना है, नहीं तो तुम तो जानती ही हो कि मेरी बेटी के लिए कितने लड़के लाइन में लगे थे। हाँ तो फिर उन्हीं से करवा दी थी अपनी बेटी की शादी, मेरे भाई के पीछे क्यों पड़ गई?
आकाश को तो जैसे कुछ दिख ही नहीं रहा कि उसके साथ क्या हो रहा है, और हमारी बात वो सुनना नहीं चाहता। करे तो क्या करे अब?
अब तो भैया हाथ से गए माँ, अब वो हमारे कहाँ, अब तो वो ससुराल के हो गए।
कावेरी और प्रिया आकाश को समझाने की कोशिश तो कर रहे थे, लेकिन वो समझने को तैयार ही कहाँ था। आकाश को तो बस दिव्या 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 का प्यार दिखाई दे रहा था। तुमने खाना खाया? अरे कहाँ खाया। अरे क्यों इतना लेट हो गया, तुमने खाना क्यों नहीं खाया अब तक? अब तुमसे क्या छुपाऊं, हमारे कुछ मेहमान गांव से आने वाले हैं, बस उन्हें स्टेशन लेने जाना है, इसलिए मैंने खाना नहीं खाया अब तक।
अरे अरे इतना काम कर रही है मेरी सोना अपनी शादी में। एक काम करो, तुम खाना खाओ और सो जाओ, ठीक है? मैं उन्हें ले आता हूँ और तुम्हारे घर छोड़ दूंगा।
सच?
अरे तुम्हारे लिए तो मैं कुछ भी कर सकता हूँ। तुमसे कभी मैंने झूठ कहा है क्या?
<laughs> तुम कितने अच्छे हो, लेकिन आज तो संगीत है ना, तुम्हारे घर वाले नहीं कहेंगे कुछ?
अरे उनकी टेंशन तुम मत करो, उन्हें मैं देख लूँगा। अब क्या देख लूँगा, सारी शादी की तैयारियां तू देख रहा है, अब क्या बचा है बेटा? अरे माँ, मुझे दिव्या के कुछ रिश्तेदारों को स्टेशन लेने जाना है, बस मैं अभी आता हूँ। अरे बेटा आज तेरा संगीत है, तू इसे छोड़कर कहाँ जा रहा है?
अरे माँ, उनके घर में भी तो शादी के इतने काम है, मैं बस गया और आया, तुम चिंता मत करो।
अरे यहाँ सब तेरे बारे में पूछेंगे तो क्या कहेंगे हम?
भैया आप दूल्हे हैं, आप लेने जाएंगे तो कैसा लगेगा? अब यहाँ रुक जाइए भैया।
अरे मैंने दिव्या को प्रॉमिस किया है, मैं अभी आता हूँ। आकाश अपने संगीत वाले दिन दिव्या के मेहमानों को लेने गया था, जिससे उसका संगीत अधूरा ही रह गया और आज उसकी शादी थी जिसका आकाश को कब से इंतजार था।
आज के दिन का मुझे कब से इंतजार था माँ, आखिरकार वो दिन आ ही गया।
हाँ, आज तेरी विदाई है ना?
क्या?
मेरा मतलब है दिव्या की विदाई है ना, इसलिए मेरा मन बहुत उदास हो रहा है। भाई, मौसी आपसे मिलने आई है, वो दो दिन से यहाँ नहीं थी ना। आइए मौसी।
अरे कितना अच्छा लग रहा है मेरा आकाश है बेटा, किसी की नजर ना लगे तुझे।
हाँ, तू भी आशीर्वाद दे दे कि सब अच्छा हो बस।
अरे दुल्हे राजा, अपनी दुल्हन का फोटो तो दिखाओ, मैंने तो देखा ही नहीं।
हाँ हाँ मौसी जी, अभी दिखाता हूँ, ये देखिए, आना सुंदर।
दिव्या, यह है तेरी होने वाली दुल्हन। आपको दिव्या का नाम कैसे पता? अरे कावेरी, इस लड़की की तो दो बार सगाई टूट चुकी है। ये ऐसे लड़कों को फंसाती है जो इसके और इसकी माँ के इशारों पर नाचे, इसीलिए तो दोनों लड़कों ने इससे रिश्ता तोड़ दिया। मैं इस लड़की को अच्छे से जानती हूँ।
मुझे तो पहले से ही लग रहा था कि कोई गड़बड़ है, लेकिन
लेकिन मैं ही नहीं समझ पा रहा था।
अरे आकाश बेटा, मेहमानों के शगुन तैयार है?
जी मम्मी जी, आपका शगुन तैयार है। और आपका शगुन यह है कि मुझे आपकी बेटी से शादी नहीं करनी। मुझे सब कुछ पता चल गया है। क्यों जानकी, पहचाना या नहीं?
तुम?
देखा कैसे चेहरे का रंग ही उड़ गया इसके। मेरे भतीजी को मैंने सब कुछ बता दिया है, अब तुम इसका इस्तेमाल नहीं कर पाओगी। मैं ही पागल था जो अपनी माँ की बात को नहीं मान रहा था। दिव्या के प्यार में पागल सा हो गया था। मुझे माफ कर दीजिए माँ, प्लीज।
अरे रहने दो, रहने दो, मेरी बेटी के लिए लड़कों की लाइन लगी हुई।
एक मिनट, जाने से पहले जो हमने आपको शगुन के लिफाफे दिए हैं ना, वापस करिए। वो लड़के वालों का शगुन है मम्मी जी।